ये यहाँ पर मैंने Google का pixel 3xl कुछ दिन पहले ख़रीदा था अमेज़ोन से बीस हज़ार में। यहाँ पर मैं कोई अनबॉक्सिंग वगैरह नहीं करने जा रहा हूँ, क्योंकि वो सब आपको, उसके लिए आपको यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि ये जो pixel 3xl है, जो कि अभी 20,000 में अवेलेबल है, एक फ्लैगशिप फ़ोन है जो कि बीस हज़ार में मिला मुझे। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अमेज़ोन पे जो इसकी लिस्टिंग है अभी वो है बाईस हज़ार छः सौ साठ रुपये, जो कि लोएस्ट प्राइस अभी अवेलेबल दिखा रहे हैं अमेज़ोन पे। तो कुछ दिन पहले बीस हज़ार में मिल रहा था, उस वक्त मैंने लिया। लेकिन इसमें इश्यूज़ क्या है आखिर? ये तो फ्लै-, एक फ्लैगशिप फ़ोन है जिसमें स्नैपड्रैगन 845 का प्रोसेसर लगा हुआ है। इसकी रैम है फोर जी बी की और मेमोरी है सिक्सटी फोर जी बी की। मेमोरी को तो मुझे आपको बताना नहीं है, क्योंकि मेमोरी तो हर एक जगह यूज़र, हर एक यूज़र अपनी जगह डिसाइड करता है कि उसको कितनी मेमोरी की ज़रूरत होगी। हाँ, रैम किस हद तक इफ़ेक्ट करती है वो मैं आपको दिखाऊंगा कि चार जी बी की रैम है तो वो किस हद तक इफ़ेक्ट कर सकती है आपकी यूजेज को। एक्चुअल में जो चार जी बी की रैम है वो बहुत अच्छी तरह से काम करती है, क्योंकि इसका जो सॉफ्टवेयर है अभी ये अपडेट हो गया है। जब मैंने बॉक्स से निकाला था तो इस वक्त ये था एंड्रॉयड 9 पे, उसके बाद इमीडिएटली इसका अपडेट आ गया और वो अपडेट हो, ये अपडेट हो गया एंड्रॉयड 12 पे, जो कि अभी एंड्रॉयड का सबसे लेटेस्ट वर्जन है। तो उसके बाद मैं देख रहा हूँ कि इसके मटेरियल, इसमें मटेरियल यू थीम भी काम कर रही है, सब कुछ काम कर रहा है, जो कि आगे आप वीडियो में देखेंगे। मगर इशू की बात करें तो वो भी आपको आगे दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं थोड़ी बहुत इसकी कॉन्फ़िगरेशन आपको दिखाऊंगा ताकि आपको पता चले कि इसमें क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल हैं। ये मैंने G S M arena open किया, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो स्क्रीन है वो है 6.3 इंच का, लेकिन इसका रेजोल्यूशन बहुत ही बढ़िया है, जिसकी वजह से इसका स्क्रीन मुझे बहुत परफेक्ट लगा। मैं इससे पहले नो, गैलेक्सी नोट 9 यूज़ कर रहा था, उसका भी स्क्रीन बहुत अच्छा था और इसका भी स्क्रीन कह सकते हैं कि उसके बराबर है। मुझे कोई ऐसा नहीं लगा कि मैं नोट 9 को छोड़ के इसको यूज़ कर रहा हूँ तो स्क्रीन में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं दिखी। स्क्रीन उसके जैसा ही है। स्क्रीन उसका जो रेजोल्यूशन है वो है fourteen forty into twenty nine sixty pixels का। नॉच जो ऊपर देख रहे हैं ये बड़ा है क्योंकि इसमें डुअल स्पीकर लगे हैं और dual camera, dual front camera है वाइड एंगल के लिए। तो कुछ दिन यूज़ करने के बाद आप देखेंगे कि आप नॉच को नोटिस नहीं करेंगे। ये अगर बड़ा भी है फिर भी आपको चलाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। कैमरा जो इसका है वो है 12 मेगापिक्सल का, लेकिन आप जान, आप सब शायद जानते हैं कि Google का जो सॉफ्टवेयर है कैमरा के लिए वो बहुत ही बढ़िया है और जो ये सॉफ्टवेयर है ये बहुत ही परफेक्टली वर्क करता है।
और इसलिए Google का कैमरा कंपेयर होता है आईफोन के साथ और दूसरे जो मोबाइल्स हैं उनके साथ। मैं आपको अभी एक फ़ोटो का सैंपल भी आगे दिखाऊंगा जो मैंने इससे लिया है और वो बहुत ही बढ़िया आया है, इसलिए उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो कोई इशू नहीं है। नाइट मोड भी ठीक ठाक वर्क करता है, लेकिन उतना हैंड पे वर्क नहीं करता है। बैटरी है thirty four thirty M A H की, मगर सॉफ्टवेयर की ऑप्टिमाइजेशन कुछ इस तरह से की गई है जिससे इसमें आराम से आपको एक फुल चार्ज पे, अगर आप गेमिंग वगैरह नहीं करते हैं, नॉर्मल यूजेज पे आपको डेढ़ दिन का बैकअप मिल जाएगा, क्योंकि सॉफ्टवेयर यूजेज बहुत परफेक्ट है। मैंने सुबह चार्ज किया था और नॉर्मल यूज़ किया दिन भर, तो अभी आप देख सकते हैं कि इसकी बैटरी अभी भी सेवेंटी फोर परसेंट है, तो वो कोई इशू नहीं है। जिस तरह से आईफोन में बैटरी और रैम वगैरह कम होती है एंड्रॉयड के दीगर फ़ोनों से, इसी तरह इसमें भी Google ने कुछ ऐसी ऑप्टिमाइजेशन की है कि बैटरी कोई इशू नहीं बन रही है। नीचे हम देखते हैं कि इस सबको मैं स्किप करूंगा, नीचे आपको मैं दिखाऊंगा एक चीज़, ये वायरलेस चार्जिंग भी सपोर्ट करता है क्योंकि इसका फ्रंट और बैक जो है वो दोनों गिलास के हैं, तो दैट्स वाई वायरलेस चार्जिंग भी सपोर्ट करता है और I P sixty eight dust water resistant भी है। यहाँ पर आप नोटिस कीजिए, यहाँ पर जो है ना ये वाला portion nano SIM and e SIM, ये शायद कुछ लोगों के लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर तो लिखा है nano SIM and e SIM, लेकिन एक्चुअल में जो इसका मसला है वो ये है कि इसमें खाली आपको एक सिम काम करेगा, या तो ई सिम काम करेगा या फिर नैनो सिम काम कर, करेगा। जब इसमें आप दूसरा सिम इंसर्ट करते हैं, मैंने तो अभी जियो का ई सिम इसमें कॉन्फ़िगर करवाया है, लेकिन अगर आप इसमें दूसरा सिम इंसर्ट करेंगे करेंगे और वो फिज़िकल सिम होगा तो ये दोनों सिम एक टाइम पे काम नहीं करेंगे, एक टाइम पे खाली एक सिम काम करेगा। हाँ, आपको कुछ ब्लॉग्स या कुछ फर्म्स पे मिल सकता है कि आप इसको रूट करें, रूट करने के बाद आपको कुछ कमांड्स, शेल कमांड्स एग्जीक्यूट करनी पड़ेगी। उन शेल कमांड्स की हेल्प से आप इस इसमें ड्यूअल सिम स्टैंड बाय या D S D S activate कर सकते हैं, लेकिन वो एंड्रॉयड अलेवन पे काम करता था, एंड्रॉयड ट्वेल्व पे मैंने अभी ट्राई नहीं किया, तो पॉसिबली रूट जब परफेक्टली होगा एंड्रॉयड ट्वेल्व पे उसके उस पर मैं अलग एक वीडियो बनाऊंगा और उसमें मैं आपको बताऊंगा कि वो शेल कमांड्स काम करती हैं कि नहीं करती हैं। हाँ, एंड्रॉयड क्यू जो था उसका बीटा फाइव जो आया था उसमें Google ने इसमें डी एस डी का सपोर्ट दिया था, लेकिन फिर जब स्टेबल उसका स्टेबल एडिशन आ गया तो उस वक्त Google ने अननोन रीजंस की वजह से वो सपोर्ट वापस ले लिया और इसमें फिर से एक ही सिम काम करने लगा। वो शायद Google ने इसलिए वापस लिया क्योंकि इसमें जो वहाँ से बॉक्स पे I M E number आता है वो सिंगल है, dual I M E number नहीं है। दैट्स वाई Google ने वो सपोर्ट वापस ले लिया, शायद यही रीज़न है।
और Google अपने पेज पे भी इसके हवाले से एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा है कि उसका जो ड्यूअल सिम या डी एस डी एस था वो क्यों वापस लिया है। अगर आप ड्यूअल फ़ोन यूज़र हैं तो आपके लिए एक प्रॉब्लम हो सकती है, आपको ये नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप दो फ़ोन्स रखने रख, रख सकते हैं या दो फ़ोन यूज़ एक साथ कर सकते हैं तो बीस हज़ार में बहुत ही बढ़िया डील है। इससे बेटर फ़ोन आपको बीस हज़ार में नहीं मिलेगा। एट फोर्टी फाइव का प्रोसेसर प्रोसेसर जो है वो कहीं भी आपको बीस हज़ार में नहीं मिलेगा। P O L H D R का जो स्क्रीन है वो भी बीस हज़ार में कहीं नहीं मिलेगा आपको। इसका जो स्क्रीन है वो बहुत ही परफेक्ट है और एंड्रॉयड ट्वेल्व ऐसा फ़ोन जिसमें ये फीचर्स हो जो कि एक यूजेज के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं, जिसमें एक बढ़िया स्क्रीन, पी ओ एल का स्क्रीन, उसमें इतना ज़्यादा रेजोल्यूशन, उसके बाद वायरलेस चार्जिंग, वाटर प्रूफिंग और इतना बेहतरीन कैमरा, वो बीस हज़ार में किसी भी फ़ोन में नहीं मिलेगा। अगर आप इस पे कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं कि खाली सिंगल सिम पे काम करे तो फिर आपके लिए परफेक्ट फ़ोन है। मैंने भी, मैं पहले एक ही फ़ोन यूज़ करता था क्योंकि मेरे पास सैमसंग गैलेक्सी नोट नाइन था, लेकिन फिर मैंने इसको जब यूज़ किया तो मैंने एक अलग सा फ़ोन अपने दूसरे सिम के लिए रखा, क्योंकि मुझे लगा कि इससे बेहतरीन फ़ोन और इससे ज़्यादा बेटर एक्सपीरियंस मुझे किसी और फ़ोन में नहीं मिलेगा इतने कम प्राइस में, क्योंकि अभी ये एंड्रॉयड ट्वेल्व पे चल रहा है, जो कि एक बहुत ही बढ़िया बात है। क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन eight forty five ten M M का प्रोसेसर लगा हुआ है, वो एक अलग चीज़ है। आगे मैं आपको दिखाऊंगा थोड़ी बहुत और चीज़ें, फ़िलहाल हम ये सब स्किप करते हैं। कैमरा का मैं एक सैंपल भी आपको दिखाऊंगा। मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि मल्टीटास्किंग कैसे होती है, मल्टीटास्किंग कितनी अच्छी तरह से हैंडल कर पाता है चार जी बी की रैम पे। ये आप देखिए, मैंने अभी Google का Google ओपन का क्रोम ओपन कर रखा है, तो अभी ये ठीक चल रहा है। मैं इसको फिर जाऊंगा दूसरे सॉफ्टवेयर पे, यहाँ पे हम जाएंगे यूट्यूब पे। यूट्यूब रिलोड अभी हुआ, लेकिन हम देखते हैं अभी क्या होगा। मैं इस तरह से स्लाइड करूँगा, ये देखिए ये रिलोड नहीं हुआ है जी, Google का जो क्रोम है वो रिलोड नहीं हुआ है। एक और सॉफ्ट यूट्यूब भी रिलोड नहीं हुआ है। अभी ओएलएक्स ओपन है, ये भी रिलोड नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये है कि मल्टीटास्किंग ऐप्स पे बिल्कुल परफेक्ट वर्क करती है। यहाँ पर हमारी जो चार जी बी की रैम है वो इफ़ेक्ट नहीं कर रही है। लेकिन अगर आप गेमर हैं तो आपके लिए फ़ोन कैसा है वो हम देखते हैं। अभी मैं होम पे जाऊंगा और होम पे जाने के बाद यहाँ पर मैं लोड करूँगा सबसे पहले बैटल ग्राउंड इंडिया। ये देखिए बैटल ग्राउंड इंडिया लोड करते हैं, देखते हैं कितना टाइम होता लग जाता है इसको लोड होने में। स्टार्टिंग दिखा रहा है अभी। तो ये जो पबजी का वर्जन आया है बैटल ग्राउंड इंडिया क्राफ्टन की एंड से, तो अभी ये लोड हो रहा है, देखते हैं।
लोड होने में कितना टाइम लगता है, बहुत ही जल्दी लोड हो रही है, उतना ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा है। इसका एक रीज़न तो ये है कि इसका जो प्रोसेसर है वो 845 है और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि रैम ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं कर रही है। सेटिंग्स में जाएंगे, पबजी की सेटिंग्स में जाएंगे, ग्राफिक्स में। तो ग्राफिक्स में जब जाते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस अल्ट्रा एच डी और एच डी आर, ये दोनों ऑप्शन मैंने सिलेक्ट रखे हैं। अल्ट्रा एच डी ऊपर जो है वो यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, खाली आपको एच डी आर पे ही सपोर्ट मिलेगा, लेकिन जो फ्रेम रेट है वो अल्ट्रा एच डी पे आपको मिलेगी। ये देखिए, इसको बंद करते हैं। अभी पबजी को मैं बंद करता हूँ, मैं जाता हूँ होम पे, कोई और गेम लोड करेंगे। यहाँ पर ऑल्टो मेरे पास है, ऑल्टो मेरे पास है, इसको लोड करते हैं, इसका लोडिंग टाइम देखते हैं। तो ये भी ठीक तरह से लोड हो गई, जल्दी लोड हो गई। लेकिन आप देखेंगे कि यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो रही है रैम की। जब मैंने ऑल्टो लो एडवेंचर लोड की, अब मैं पबजी पे जा, जाने की कोशिश करूँगा। अब देखिए वो रिलोड होती है कि अपनी पोजीशन पे आती है। नहीं, ये देखिए पबजी अब रिलोड हो रही है क्योंकि यहाँ पर रैम इफ़ेक्ट कर रही है। It means कि अगर आप एक गेमर हैं, यहाँ पर देखिए अब यूट्यूब भी रिलोड हो गया क्योंकि अब इसकी रैम जो है वो यूटिलाइज़ हो गई पबजी और ऑल्टो में। ये देखिए क्रोम भी रिलोड हो गया। That means अगर आप एक हार्डकोर गेमर हैं तो आपके लिए ये फ़ोन शायद ठीक ना हो। हाँ, अगर आप इसकी जो आवाज़ है वो बहुत ही बढ़िया है। अगर आप ये चीज़ ये देखिए अब फिर से मल्टीटास्किंग ठीक तरह से काम कर रही है, रिलोडिंग नहीं हो रही है क्योंकि अब मैंने गेम्स को बंद किया है, इसलिए रैम थोड़ी फ्री हो गई और रिलोडिंग का जो मसला था वो ख़त्म हो गया। ये स्क्रीनशॉट का ऑप्शन आप नीचे नीचे देखेंगे, जो भी आपने ऐप अभी यहाँ पर रखी होगी उसका स्क्रीनशॉट उठेगा। यहाँ पर एक और ऑप्शन आ रहा है सिलेक्ट का, तो इससे टेक्स्ट सेलेक्ट हो जाएगा। फिर चाहे आप कॉपी करना चाहते हैं उस टेक्स्ट को, whatever you want to, आप वो कर सकते हैं। यहाँ पर हम बंद करेंगे, क्लिक करेंगे तो रिलोड नहीं हो रहा है। That means अगर आप हार्डकोर गेमर हैं तो शायद आपको एक बार सोचना चाहिए कि आपको ये फ़ोन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसमें गेमिंग में इश्यूज़ हो सकते हैं। अब हम होम पे जाएंगे। होम पे जाने के बाद अभी देख रहे हैं कि जो आइकन्स हैं ये थीम को मैच कर रहे हैं या वॉलपेपर को मैच कर रहे हैं। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि हम जाएंगे अभी वॉलपेपर्स और वॉलपेपर्स और सेटिंग्स में, वहाँ पर देखेंगे कि ऐसा किस तरह से होता है। ये भी जाएंगे हम वॉलपेपर्स एंड स्टाइल में, वहाँ पे जाएंगे तो देखते देख रहे हैं कि अभी आप देख रहे हैं कि अभी मैंने जो वॉलपेपर रखा है उसी के हिसाब से आइकन्स भी चेंज हो रहे हैं। ये देखिए, मैं वॉलपेपर चेंज करूँगा तो आइकन्स भी चेंज हो जाएंगे। ये मैंने वॉलपेपर चेंज किया, होम एंड लॉक स्क्रीन, ये देखिए अभी सारा सिस्टम ही चेंज हो गया। एक डायनेमिक वॉलपेपर है, आप पीछे देख सकते हैं कि बर्ड्स फ्लाई कर रही हैं।
यहाँ पर वॉलपेपर में अगर आप देख रहे हैं तो एक इफ़ेक्ट भी आ रहा है। ये जो Google ने नया एंड्रॉयड लॉन्च किया है ट्वेल्व, इसमें ये कुछ फीचर्स दिए गए हैं। अभी इनको एनहांस और फर्दर करना है क्योंकि अभी इसमें कुछ कलर्स अवेलेबल हैं। ये देखिए, ये कुछ कलर्स हैं जो चेंज होंगे अकॉर्डिंग टू वॉलपेपर। अगर आप रखना चाहते हैं कोई कलर, उसमें भी आपको कस्टमाइजेशन अभी नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ पर अभी आपको कुछ ही कलर्स अवेलेबल हैं। ये देखिए, ये मैंने कलर चेंज किया तो आइकन और जो क्लॉक वगैरह हैं उनका भी कलर अकॉर्डिंगली चेंज हो गया। अगर मैं वॉलपेपर कलर्स के साथ इसको रखना चाहता हूँ तो वो भी रख सकता हूँ शेड्स के अकॉर्डिंग। ये देखिए, अभी डार्क थीम का ऑप्शन भी अवेलेबल है। डार्क थीम मैंने बंद की। अगर आप नोटिस करेंगे कि इसके लेफ़्ट साइड में एक छोटा सा डॉट आ रहा है, ये अनबॉक्स करने के बाद ही मेरे फ़ोन में आया। अब पता नहीं कि ये डेड पिक्सल है, लेकिन थोड़ी बहुत मैंने रिसर्च की तो Google का एक अपना फर्म था, वहाँ पर लिखा था कि कोई सेंसर है वहाँ पर लगा हुआ जो कि कुछ फ़ोन्स में दिखता है और उसके लिए भी एक ऑप्शन है इसको ख़त्म करने के लिए, तो उसके लिए भी फ़ोन को रूट ही करना पड़ेगा। क्योंकि Google का अपना एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, that's why ये बहुत ही सिंपल है और सिंपल होने के साथ ही साथ बहुत ही ब्यूटीफुल भी है और बहुत ही अच्छा भी है। यहाँ पर आप नोटिफिकेशन पैनल को एडिट कर सकते हैं जैसा कि पिछले एंड्रॉयड फ़ोन्स में अवेलेबल होता था, और जो ये नोटिफिकेशन पैनल है ये भी बहुत ही सिंपल रखा गया है। इस वजह से ये फ़ोन मुझे बहुत पसंद आया और मैंने डिसाइड किया कि मैं दो फ़ोन यूज़ करूँगा। इसमें ये कमी है कि सिंगल सिम लगता है, लेकिन फिर भी मैंने डिसाइड किया कि मैं ये फ़ोन यूज़ करूँगा क्योंकि स्मूथली काम करता है। और इसके अलावा इसका जो डिज़ाइन है सॉफ्टवेयर का या फ़ोन का वो भी बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर सेटिंग में जाएंगे, आपको मैं दिखाऊंगा अभी एंड्रॉयड का कौन सा वर्जन अवेलेबल है इस, इसमें जाएंगे तो ये देखिए नीचे एंड्रॉयड का ट्वेल्व, जो एंड्रॉयड ट्वेल्व है वो अवेलेबल है। और जनवरी का जो सिक्योरिटी पैच है, Google ने पहले अनाउंस किया था कि अक्टूबर में ही इसका जो अपडेट्स का वर्जन है वो ख़त्म हो गया है। तो ये बात भी आप जहन में रखिए, आगे इसमें कोई अपडेट नहीं आने वाला है, यानी कि इसमें एंड्रॉयड थर्टीन अब नहीं आएगा, एंड्रॉयड ट्वेल्व तक ही आएगा। That means आप एक साल तक ये फ़ोन तो यूज़ कर ही सकते हैं यहाँ पर। लेकिन जनवरी जनवरी का एक सिस्टम अपडेट आया था जो कि एक छोटा सा कुछ एम बीज़ का अपडेट था, वो आया था इसमें, लेकिन सिक्योरिटी अपडेट पाँच अक्टूबर का है। एंड्रॉयड ट्वेल्व पे भी काम कर रहा है। ये है एंड्रॉयड ट्वेल्व का जो लोगो है वो है ये। ये कुछ चीज़ें थी, चीज़ें थी जो मैंने आपको बताई कि आपको फ़ोन लेने से पहले क्या देखना देखना होगा।
इन ये देखो ये देखिए क्रोम एक बार फिर से रिलोड हो गया क्योंकि इसमें मैंने कुछ गेम्स ओपन की थी, दैट्स वाई रैम यूटिलाइज हो गई, जिसके बाद कुछ ऐप्स फिर से रिलोड होने लगी। तो ये सब चीज़ें आपको जहन में रखनी पड़ेगी। मैं आपको फिर से एक बार बताऊं, इसका जो इसका जो बॉक्स में चार्जर मिलता है वो है अठारह वाट का फास्ट चार्जर, और आपको कन्वर्टर्स भी मिल जाएगा, चाहे ओटीजी का कन्वर्टर हो या U S B type C to three point five M M jack वाला कन्वर्टर चाहिए, या फिर हेडफोन भी इसमें अवेलेबल होता है बॉक्स में। वो आप अनबॉक्सिंग का कोई भी वीडियो देख सकते हैं जो Google यूट्यूब पे बहुत सारे अवेलेबल हैं। यहाँ पर आ, मैंने आपको तीन चार चीज़ें बताई। पहली चीज़ ये बताई कि फ़ोन का स्क्रीन रेजोल्यूशन जो है वो बहुत ही बढ़िया है। दूसरी बात, फ़ोन का जो कैमरा है वो किसी भी जो करंट एरा में फ़ोन आते हैं, चाहे आईफोन आता है या कोई और फ़ोन आता है, उनके साथ बिल्कुल कंपेयर कर सकता है। फ़ोटोज़ बहुत ही अच्छा लेता है ये फ़ोन। हाँ, नाइट फ़ोटोग्राफी में थोड़ी प्रॉब्लम है, लेकिन ओवरऑल फ़ोटोग्राफी इसकी बहुत ही परफेक्ट है, जो कि सब पूरी दुनिया में Google का जो अपना जी कैम है वो बिल्कुल परफेक्टली वर्क करता है इसके साथ। और इसके अलावा ये कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स हैं इस फ़ोन के। और सॉफ्टवेयर यूटिलाइजेशन भी एक बहुत ही, सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन भी एक बहुत ही बढ़िया, बहुत ही परफेक्ट एक फीचर है इस फ़ोन का, क्योंकि रैम कम है और बैटरी भी कम है, फिर भी ये परफॉर्मेंस अच्छी दे रहा है। That's because of software optimization, जैसे कि आईफोन के आईओएस में होता है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि ड्यूअल सिम इस पर काम नहीं करता है। हालांकि यहाँ पर लिखा गया है nano SIM and e SIM, लेकिन खाली एक ही सिम आपको काम करेगा, चाहे वो आप फिज़िकल सिम यूज़ करना चाहते हैं या ई सिम यूज़ करना चाहते हैं, खाली एक सिम काम करेगा तो, लेकिन दूसरा सिम काम आपको नहीं करेगा। हाँ, कुछ फर्म में लिखा गया है कि कुछ शेल कमांड्स के ज़रिए रूट करने के बाद ड्यूअल सिम काम कर सकता है। वो मैं उसके लिए एक अलग वीडियो बनाऊंगा, अगर उसने काम किया तो मैं आपको दिखाऊंगा वो कैसे काम करता है। लेकिन फ़िलहाल जो कंपनी के एंड से हैं, Google के एंड से हैं, वो खाली एक सिम काम करता है। ये सब चीज़ें आपको जहन में रखनी पड़ेगी। अगर आपके लिए सिंगल सिम कोई इशू नहीं है, आप हार्डकोर गेमर नहीं हैं, गेम्स को मल्टीपल गेम्स को एक साथ नहीं खेलते हैं, तो ये फ़ोन बीस हज़ार में बिल्कुल परफेक्ट है। वायरलेस चार्जिंग, वाटर रेजिस्टेंस और जो इसकी इसका स्क्रीन है, इन सब फीचर्स को देख के आपको मैं कह सकता हूँ कि इस लेवल का फ़ोन आपको बीस हज़ार में नहीं मिलेगा। एक फ्लैगशिप फ़ोन है, जो इसका सॉफ्ट जो इसका सॉफ्टवेयर है या इसका जो प्रोसेसर है और ऑप्टिमाइजेशन है, कैमरा है, उन सब चीज़ों को देख के आपको मैं बता सकता हूँ कि ये फ़ोन बीस हज़ार में बहुत ही बढ़िया डील है। यहाँ पर मैं आपको कैमरा में जाके एक सैंपल दिखाऊंगा जो मैंने फ़ोटो लिया था आज ही, कुछ फ़ोटोज़। ये देखिए, ये फ़ोटो मैंने इसी से क्लिक किया है।
ये बहुत ही बढ़िया फ़ोटो आया है। ये फोटोग्राफ भी इसी, ये फोटोग्राफ भी इसी से कैप्चर किया है। ये भी बहुत ही परफेक्ट आया है। ये देखिए एक और फोटोग्राफ, यहाँ पर एक और फ़ोटो। तो ये कुछ फ़ोटोग्राफ्स हैं जो आपको मैंने दिखाए, जो कि इसके बैक कैमरा से लिए गए हैं। ये एक सेल्फी मैंने ली है इसके फ्रंट कैमरा से। तो आप देख सकते हैं कि इसमें जो पोर्ट्रेट मोड में ली थी सेल्फी, वो भी बिल्कुल परफेक्टली काम करती है और फोटोग्राफ भी बहुत बढ़िया आया है। अभी कैमरा में एक सेटिंग दिखाऊंगा मैं आपको। हम जाएंगे मोड वीडियो में। वीडियो में आप ऊपर जाइए सेटिंग में, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो ऑप्शन आपके पास आते हैं। या तो आपको फुल एच डी का वीडियो मिलेगा थर्टी फ्रेम्स पर सेकंड या ऑटो पे, या फिर आप फोर के ले सकते हैं जो कि खाली थर्टी फ्रेम्स पर सेकंड पे ही आपको शूट होगा, सिक्सटी फ्रेम पर सेकंड शूट नहीं होगा। ये ये था Google pixel 3xl, जो कि बीस हज़ार में बहुत ही बढ़िया डील है। बाकी किस तरह से ये काम करता है, क्या होता है, ये आपको आप आगे डिसाइड कर सकते हैं। ये जो एक स्क्वीज़ का ऑप्शन इसमें रखा गया है, जो अभी Google का असिस्टेंट आया था, हाईलाइट हुआ था, वो इसलिए हुआ था कि इसमें स्क्वीज़ का ऑप्शन है। नीचे अगर आप फ़ोन का स्क्वीज़ करेंगे तो Google असिस्टेंट ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा।